अब इसमें आता है कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करेंगे LATTICE ENERGY को। Factors affecting, factors affecting LATTICE enthalpy. LATTICE enthalpy है जो, उसको कौन-कौन से फैक्टर हैं जो अफेक्ट करेंगे। तो इसमें, आ, एक फॉर्मूला है जो, आ, कूलम्ब्स लॉ में भी पढ़ा था, force of attraction. Force of attraction is directly proportional to Q one Q two upon R square. ये कूलम्ब्स लॉ है, तो कूलम्ब्स लॉ पे ही बेस्ड है ये, ठीक है, ये कूलम्ब्स लॉ है। तो कूलम्ब्स लॉ क्या कहता है कि जो फोर्स होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा चार्ज का और इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा साइज या डिस्टेंस ऑफ, अ, कैटायन या एनायन। तो इस, ये इसी के बेस पे जो फैक्टर्स अफेक्टिंग LATTICE ENERGY है ये भी दो टाइप से हो जाता है। पहला चार्ज, पहला है charge on the ions, charge on the ions कि कितना चार्ज होगा, और सेकंड इसमें आ जाता है डिस्टेंस यानी साइज ऑफ द आयंस। तो सेकंड है इसमें size of the ions, radius का मतलब size, size of the ions, ठीक है। तो दो तरीके से हैं, दो फैक्टर हैं इसमें। अब वन बाय वन डिस्कस करते हैं। पहला हम करते हैं charge, charge of the ions. तो चार्ज में हम क्या देखेंगे, देखो जितना हायर चार्ज होगा, जितना हायर चार्ज होगा, higher charge on ions, ions में जितना चार्ज ज़्यादा होगा उतना फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी ज़्यादा हो जाएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी ज़्यादा हो जाएगा। और फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हो जाएगा तो उससे क्या होगा, LATTICE ENERGY भी ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि जो LATTICE ENERGY है वो भी ज़्यादा हो जाएगी, LATTICE ENERGY भी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। तो LATTICE ENERGY का अगर हम टर्म्स देखते हैं कि क्या होगा, जैसे मैंने आपको बोला कि NaCl है और MgO है, तो किसकी LATTICE ENERGY ज़्यादा होगी, तो हम क्या करेंगे, चार्ज देखेंगे। Na में प्लस वन चार्ज, Mg में प्लस टू, इसमें माइनस वन, Cl में, ऑक्सीजन में माइनस टू। तो जहाँ चार्ज ज़्यादा होगा उसकी LATTICE ENERGY ज़्यादा होगी, यानी MgO की the LATTICE ENERGY of MgO is higher, ठीक है। अ, जो LATTICE ENERGY होगी वो किसकी ज़्यादा हो जाएगी, MgO की ज़्यादा हो जाएगी।
तो जितना ज़्यादा चार्ज डेवलप होगा उतना ही आ, जो LATTICE एंथैल्पी है वो ज़्यादा होती जाएगी। तो ये पहला रूल है इसका। Second, size, size of the ions, size of the ions. तो जितना साइज ज़्यादा होगा, size of the ions, size ज़्यादा होगा तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाएगा। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाएगा। तो इसकी वजह से जो LATTICE ENERGY है वो भी कम हो जाएगी।
वो भी डिक्रीज हो जाएगी।
लेट हाँ, वो भी डिक्रीज हो जाएगी, LATTICE ENERGY कम हो जाएगी अगर साइज ज़्यादा है। अब कई बार क्या होगा कि, अ, साइज बढ़ेगा और चार्ज, अ, कम हो जाएगा, या चार्ज भी बढ़ रहा है और साइज भी बढ़ रहा है, तो फिर हम कैसे देखेंगे? ठीक है, अगर if case क्या हो गया, केस ये आ गया कि साइज भी बढ़ रहा है और, अ, चार्ज भी बढ़ रहा है, तो कंपैरिजन अगर हम करेंगे तो हम किसे प्रिफर करते हैं, ध्यान रखना, इन दोनों में से हम प्रिफर करते हैं चा-, अ, चार्ज को। जिसका चार्ज ज़्यादा होगा उसी को हम ज़्यादा मानेंगे। साइज को मैटर तब करेंगे जब, अ, चार्ज सेम होगा, अदरवाइज पहले हम प्रिफर किसको करेंगे, चार्ज को। जिसका ज़्यादा चार्ज होगा उसी को हम हर हमेशा प्रिफर करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए
सर जिसका ज्यादा कैटायन में होगा या एनायन में,
दोनों में से किसी में भी हो जाए।
अगर माइनस थ्री है और वहां पे प्लस थ्री है तो वो इक्वल हो जाएंगे।
देखो एक एग्जांपल माइनस थ्री का हो गया ए एल, ठीक है, और प्लस थ्री के लिए देखो ए एल है प्लस थ्री माइनस है माइनस थ्री, नाइट्रोजन है, एक ये हो गया।
Yes.
और दूसरा कोई कंपाउंड बताओ, दूसरा है सपोज एम जी ओ, ठीक है, इसमें प्लस टू चार्ज, इसमें माइनस टू चार्ज, तो जिसमें ज़्यादा चार्ज होगा चाहे वो प्लस का हो चाहे माइनस का हो, ठीक है, तो उसकी LATTICE ENERGY ज़्यादा होगी, यानी एल ए एल एन की LATTICE ENERGY ज़्यादा होगी इससे एम जी ओ से LATTICE ENERGY।
Okay sir.
और दूसरा मैंने कहा एम जी ओ और बी ई ओ, तो दोनों में प्लस टू चार्ज है, प्लस टू चार्ज है, minus two minus two, charge same हो गए, तब हम साइज देखेंगे। तो हम देखेंगे जो साइज होता है वो M G O, M G का ज़्यादा होता है बी ई से, तो इसका मतलब कि बी ई की LATTICE ENERGY ज़्यादा होगी, इसका मतलब बी ई ओ की LATTICE ENERGY ज़्यादा होगी दूसरे के कंपैरिजन में। ठीक है, तो इस तरीके से आप LATTICE ENERGY को देख सकते हो।
Okay sir.
अब इसके बाद आता है नेट इफेक्ट। नेट इफेक्ट, तो नेट इफेक्ट में होता है क्या, देखो नेट इफेक्ट का मतलब ये हुआ कि जिसमें एनर्जी रिलीज हो रही है, किसमें हो रही है, ईजीई में, और LATTICE ENERGY है, इन दोनों केस में एनर्जी रिलीज होती है, एनर्जी रिलीज हो रही है। और दूसरा केस है आयोनाइजेशन एनर्जी, इसमें एनर्जी रिक्वायर्ड है, एनर्जी रिक्वायर्ड है। अब हम तीनों का अगर हम एग्रीगेट करके देखें तो हम कहेंगे कि जो ईजीई है और LATTICE ENERGY, इन दोनों का सम अगर ज़्यादा आता है तब आयनिक बॉन्ड क्या होगा, फॉर्म्ड हो जाएगा इजीली। आयनिक बॉन्ड है जो वो फॉर्म्ड हो जाएगा आसानी से, इजीली। आयनिक बॉन्ड फॉर्म जो फॉर्म्ड है इजीली हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हीट रिलीज हो रही है तो जो हीट निकलेगी वो रिएक्शन के काम आ जाएगी, तो रिएक्शन चलती चली जाती है। और अगर इसका अपोजिट हो गया तो रिएक्शन आसानी से नहीं होगी, आपको और हीट सप्लाई करनी पड़ेगी। अगर LATTICE, अ, आयनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा हो गई LATTICE ENERGY से और ईजीई से, तो फिर ये बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं होगा। इस केस में जो आयनिक बॉन्ड है, आयनिक बॉन्ड है फॉर्मेशन वो नहीं होगा। और फॉर्मेशन तभी हो सकता है जब आप लार्ज हीट दो, large amount of heat required होगी, तब जाके ये रिएक्शन होगी, अदरवाइज ये रिएक्शन नहीं होगी। तो ये इसका नेट इफेक्ट है कि हमने कंक्लूजन क्या निकाला, किस केस में आयनिक बॉन्ड जल्दी होगा, किस में नहीं होगा। तो हम मेन क्या देखते हैं उसमें, ये तीन फैक्टर को ही कैलकुलेट करते हैं। क्लियर हुआ ये?
Yes sir.
हाँ, तो ये एक पोर्शन आपका पूरा फिनिश हो गया इसमें। अब जो नया टॉपिक है उसको हम कल से पढ़ते हैं, ठीक है?
Okay sir.
हाँ, तो आज के लिए दो ही टॉपिक हैं, आ, बाकी कल करते हैं।
Okay, thank you sir.
Okay.